अब्लाइब दोस्तों हाजिर हैं हम एक बार फिर आईशाला एप्लिकेशन का पार्ट टू लेकर पार्ट वन में आपने आईशाला के बारे में बहुत कुछ सीखा है और बहुत सारी चीज़े हैं जो आपको यहां पर बतानी है तो आईशाला का पार्ट टू आपको जरूर देखना है पार्ट वन अगर आपसे मिस हो गया है तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पार्ट वन की लिंक आपके लिए रखी गई है हार्दिक पंडेजी के चानल की लिंक भी आपके लिए रखी गई है तो वह भी आप जो है सब्सक्राइब करें और चानल पर नहीं हूँ मेरे तो चानल को सब्सक्राइब करें वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और वीडियो को शेर जरूर करें मैं हूँ आपका ऑलिजों और शिरा कि आए आए अज है on the toppack view अच फेहरमोनियम बटं आइशाल vigil हम ने ओपन किया है मैंने पहले से हार्मोनियम पे सटेक्त किया हुआ था इसलिए प्ले हार्मोनियम आ रहा है तो आप पहले तो हार्मोनियम को एक बार सुन लीजिए प्ले हार्मोनियम पर हम डबल टैप करेंगे तो दोस्तों जैसा कि आपने सुना हार्मोनियम इसमें वही सिस्टम है सबसे पहले आपको राग सलेक्ट करना है हैं जो राग आप सलेक्ट करते हैं उसी राग में harmonium अपने आप में बजएगा यह लहरा देगा इसकी सेटिंग हम देखते हैं ठीक है सबसे पहले हम सेटिंग देखते हैं तो जैसा इसको मैं Play कर रहा हूँ आप थोड़ा सह सुनिये हार्मोनियम सेटिंग्स हार्मोनियम सेटिंग्स को डबल टैप करते हैं हार्मोनियम सेटिंग्स टून लेहरा इन 16 बीट्स टू ऐसा लिखा हुआ रहा है पहला ओप्षन डिक्रीज वोल्यूम इसरा ओप्षन अब हम वापिस सेटिंग्स टून लेहरा इन 16 बीट्स को हम डबल टैप करते हैं देखते हैं अंदर क्या आता है तून्स लेहरा इन 16 बीट्स नंबर साइन वान बट्न यहां पर तीन ऑप्षन दिए हैं वन टू और त्री तो हम वन को सेलेक्ट करके अब देखते हैं कि क्या चेंज आता है लेहरा वन सेलेक्ट किया हुए हमने तो आप साउंड सुन पा रहे हैं और जैसा तबलह के साथ होता है वैसा इसमें भी होता है कि जैसे हमने सलेक्ट किया है आटोमेटिकली यह हमारे ओंुन अ स्टेटिंग में हम आ चुके हैं उससे थोड़ा सा बैक एक स्टेप बैक वापीस हम को जाना है हम उससे सलेक्ट करेंगे फिर से लहरा इंच 16 बेड नूब्र साइन वन बतन लेरा इंच 16 बीड ऑन से सलेक्टेड था हुए हम livres फिर से नेक्स्ट के लिए स्वाइब करते हैं एक की जगे दो आयेगा लेर्ट इस्वेंच 16 बीड नूबर साइन त्युवित बतन इससे हम सिलेक्ट करके देखते हैं सुन पा रहे हैं आप इसे अब हम चलते हैं हार्मोनियम तीन की और वही ओप्शन फिर सेलेक्ट करेंगे हम वन पे है इससे हम ले गए हैं अब त्री पे जाते हैं हार्मोनियम सेटिंग्स हार्मोनियम सेटिंग्स में हम वापिस आ चुकें क्योंकि हमने उसे सेलेक्ट कर लिया है तो ये तीन ही इसमें ताल के हिसाब से लहरा ही बज़े का आपके पास में और यही ओप्शन हैं एक बार बैक करते हैं हम अब आप सभी के मन में एक प्रश्ण उपन्द हो रहा होगा कि भईया इसकी वोल्यूम कैसे हम सेट कर सकते हैं तो वही डबल टैब वाला ओप्शन यहां भी काम करता है और बाकी आप फोन का जो मीडिया वोल्यूम होता है उससे तो सेलेक्ट कर ही सकते हैं अब आजाते हैं हम स्पीड पे स्पीड के लिए हम करेंगे जहां प्ले था वही बटन पॉस का है जब वो बंद है तो प्ले बोलेगा और जब चल रहा है तो पॉस बोलेगा जैसी पॉस पे सेलेक्ट करेंगे आप वो बजना बंद हो जाएगा यह मैंने पॉस सेलेक्ट कि अब आप सुनिए कि अब क्या बोलता है प्ले हार्मोनियम इस पर मैंने वापिस से सेलेक्ट किया तो बजना स्टार्ट हुआ अब हम चलते हैं हार्मोनियम की स्पीड की और राइट से लेफ्ट प्रीवियस आइटम के और हम बढ़ेंगे अर्मोनियम सेटिंग्स प्ले तबला टबला सेटिंग्स इंक्रीज टेंपो एंक्रीज टेंपो टेंपो तेंपो मीडियम जो ऑप्षण है इससे हम सेलेक्ट करेंगे यह हमारे काम का ओप्षण है जैसा कि हमारे साथ तबले में था very slow, slow, medium इसी तरीके से option यहाँ पर भी है तो हम इसे select करेंगे एक बार फिर से उसके बाद medium slow, medium जो की हमने already select किया हुआ है, medium fast, medium fast पे हम टैब करते हैं तो सुनें आप किस तरीके से यह बचता है जैसे ही हमने medium fast पे select किया है, हम पिछले menu में वापिस आ चुके हैं, अब अगर आप speed फिर से कम या ज़्यादा करना चाहते हैं तो उसी list में जाएंगे, जैसा कि हम तबले में गए थे फिर से हम select करते हैं, tempo medium fast जो option है, उसे हम select करेंगे, very slow से हमेशा start होगा दोस्तों, यह आपको याद रखना है, पहला हमारा by default cursor very slow पे ही जाएगा, उसके बाद slow पे आएगा उसके बाद हम जब swipe करते हैं, तो medium slow पे आएगा, उसके बाद medium पे आएगा, medium fast पे आएगा, और जब हम fast को select करेंगे, तो कुछ इस तरीके का हार्मोनियम का sound होगा इस तरीके से आप speed को maintain कर सकते हैं, उम्मीद है आप सभी इस संतुष्ट हुए होंगे, जदी आपको कोई confusion रहता है, तो आप मुझसे फिर से पूछ सकते हैं, संपर कर सकते हैं तो आज का हार्मोनियम का demo हम यहीं पे smart करते हैं, आई शाला के हार्मोनियम का, तो देखें आप हम कि रोकेंगे कैसे इसे, वही pause वाले बटन से pause हार्मोनियम आ चुका है, इस पे हम double tap करते हैं, यह हमारा हार्मोनियम रुक चुका है और अगले सेशन में मैं आपके साथ स्वर मंडल की सेटिंग लेकर के आऊँगा, तब तक के लिए मुझे यानि कि हार्दिक पंडिया को दीजिए इजाज़त धन्यवाद तबला और हार्मोनियम के बारे मैं बता चुका हूँ, अब बात कर लेते हम स्वर मंडल या सूर मंडल और तानपूरे के बारे में, तो सबसे पहले हम हमेशा की तरह आईशाला में एंटर करेंगे आईशाला में आ चुके हैं, तो सेशन से हमेशा आईशाला स्टार्ट होगा, आपका बाइडिफॉल्ट करसर सेशन पे रहेगा, तो सेशन वन चल रहा है अभी, अब हम स्वाइब करेंगे इसे, तून ओन सी, सी पे ये मिला हुआ है, रागा भीमपलासी सलेक्ट किया हुआ है, कैसे सलेक्ट करना है, आपको मैं पहले ओडियो में बता चुका हूँ, कोई नेक्स्ट राग आपको सलेक्ट करना है तो, टेम्पो कैसे सलेक्ट करना है, ये भी मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ अगर आप टैंपो या वोल्यूम करना चाहते हैं तो डबल टैप के थुरू आप कर सकते हैं उस पे कॉंस्टेंटली डबल टैप करें तो आपको स्पीड कम तेज होती समझ में आएगी जितनी आपको चाहिए उतनी आप रख सकते हैं और जहां वॉल्यूम की बात है तो वॉल्यूम में भी आप इसी तरीके से ज्यादा कम कर सकते हैं तबला सेटिंग में आप जा करके तबले क की सेटिंग चेंज कर सकते हैं जो मैं आपको पहले बता चुका हूं प्ले हार्मोनियम है ले कर सकते हैं स्वर मंडल सेटिंग आ रहा है अब अब हम देखते हैं स्वर मंडल सेटिंग क्या है पर उससे पहले हम स्वर मंडल की आवाज सुन लेते हैं प्ले स्वर मंडल तो अभी जो आवाज सुनी आपने वो स्वर मंदल की थी जब आप प्ले ऑप्शन पे जाते हैं तो उसका नेक्स्ट ऑप्शन है अरोह जिसे मारा टॉक बैक इरोह पड़ता है वो आरोह है बेसिकली असेंडिंग और अवरोह डिसेंडिंग आप जो सलेक्ट करेंगे उसमें स दन में क्वेश्चन आ रहा होगा कि स्वर मंदल सेटिंग आप्शन काई के लिए था वह बैताता हूं आपको पहले हम सबसे पहले तो स्वर मंदल लेकर देता हूं मैं आपके लिए समझने के लिए यह अभी मैंने कर रखा है इसे प्ले और अवरोह पे चल रहा है अब हम आरोह पे सेलेक्ट करके देखते हैं यह हमारा आरोह यानि की असेंडिंग मोड पे चल रहा है अभी जैसा आपना ओप्शन सुना था पहले आरोह उस ओप्शन को मैंने सेलेक्ट किया और आरोह में यह बज रहा है आईए अब देखते हैं अवरोह के बारे में अवरोह पे ले जा चुका हूँ और अब मैं इसे सेलेक्ट करता हूँ तो अब यह अवरोह में बज रहा है अभी आपने सुना पॉस्वर मंडल अब हम स्वर मंडल को पॉस करते हैं दोस्तों एक बार माफी चाहता हूँ मैं आप सभी से क्योंकि वॉल्यूम हो सकता है कि कम आ रहा होगा तो अगर ऐसा है तो आप मुझे बताएगा मैं इसको फिर से बना दूंगा आपके लिए तो अब हम इसको प्ले करते हैं और इसकी सेटिंग में जाएंगे प्ले करने के बाद हमने स्वर मंडल प्ले किया है स्वर मंडल सेटिंग्स में हम जाते हैं स्वरमंडल सेटिंग्स, फ्रिक्वेंसी, एवरी 5 सेकंड्स बटन, जैसा आपने सुना, फ्रिक्वेंसी एवरी 5 सेकंड्स, फ्रिक्वेंसी से मतलब है, कि यह जो बज रहा है स्वरमंडल, दोनों के बजने में जो गैप आ रहा है वो 5 सेकंड्स का है, हम सलेक्ट करते हैं इस एक मिनिट का एवरी 120 यानि दो मिनिट के डिस्टेंस पर भी बच सकता हिए और चार मिनिट पर बजेगा इस तरीके से आप जो भी जो भी आप सेलेक्ट करना चाहते हैं उसे आप सेलेक्ट करें आपकी फ्रिक्वेंसी अपने आप में सेलेक्ट होने के बाद में आप जस्ट पीछे वापिस आजाएंगे एक स्टेप अब 5 सेकंड की जगे हम 10 सेकंड करके देखें और यह 10 सेकंड पर करसर लाया हूं मैंने और इसे मैं सेलेक्ट कर रहा हूं क्योंकि हमने 10 सेकंड इसे सलेक्ट किया है तो जब यह एक बार बज़ता है और दूसरी बार बजने के बीच में इसमें 10 सेकंड का टाइम यह लेगा अब हम मेन में वापिस चले जाते हैं एक बार और बैक करने के बाद अब इसे रोक देते हैं और अब बात कर देते हैं तानपूरी के बारे में इरोहा बटन टानपूरा सेटिंग्स पहले आप कूर्स में ले चलता हूं बता रहा है तानपूरा मोडल फोर स्ट्रिंग मतलब चार स्ट्रिंग वाला तानपूरा है आपके पास पहला स्ट्रिंग आपका पर मिला हुआ है तो आप इसपर डबल्टर करते जाएं अपने आप आप ऑटोमेटिकली कम हो जाएगी एक दम से आपको इसका effect नहीं दिखेगा तो double tap आपको ज़्यादा time करना पड़ेगा increase speed बढ़ाने के लिए भी आप यही कर सकते हैं speed बढ़ाने के लिए भी आपको double tap करते रहना पड़ेगा और ज़्यादा दिर तक आप करेंगे तब ही आप इससे control कर पाएंगे decrease volume, increase volume यह दोनों भी इसी तरीके से double tap के थ्रू ही होंगे change octave का मतलब है कि एक तानपुरा आपका normal बजेगा और आप उसे दूसरे तानपुरे को आप octave change कर सकते हैं मतलब आप मध्य में कर लीजिए तार में कर लीजिए उससे वो select हो जाएगा यूज सिंगल तानपुरा है इसे आप क्लिक करते हैं तो अब देखते हैं क्या हुआ change octave यूज डबल तानपुरा डबल पे हम select कर लेते हैं तो अब हमारा तानपुरा डबल में बजेगा तो आपको सुनवा देता हूँ एक बार में बैक में जाएंगे हम अभी हम आई शाला के में व्यू में आ गये हैं अब हम तानपुरे को प्ले करते हैं इसके बाद हम तानपुरा प्ले करेंगे जब आपने तानपुरा प्ले कर दिया है अब राइट से left आप स्वाइप करेंगे तानपुरा सेटिंग्स आएगा अवरोह यानि कि ये स्वर मंदल के आरो अवरोह है इसे आप प्ले करेंगे अब हम आगे चलते हैं स्वर मंडल सेटिंग्स प्ले हार्मोनियम है इसे आप बीच में कभी यदा कदा यूज़ करना चाहें तो आप कर सकते हैं इस तरीके का इसमें लहरा बज़ेगा क्योंकि हमने भीमपला से सेलेक्ट किया हुआ है तो अभी भीमपला से ही इसमें बज़ रहा है स्वर मंडल और हार्मोनियम में ये दुनों आटोमेटिकली सेलेक्ट करते हैं हार्मोनियम सेटिंग्स है, ले तबला, अब हम जब तबला प्ले कर देंगे तो तबला भी इसके साथ में बजना लगेगा अब मान लीजिए कि आपको स्पीड बढ़ानी है तबले की, तो आप कैसे करेंगे, यदि आप गा रहे हैं तो हार्मोनियम सीधी बात है कि आपके साथ नहीं बजेगा तो हम हार्मोनियम को पॉज कर देते हैं भी पॉज हार्मोनियम ऑप्शन है, हमने सेलेक्ट किया, हार्मोनियम बन दो चुका है, तबला सेटिंग्स को हमें नहीं छेड़ना है, उसका स्पीड से कोई मतलब नहीं है, यह सिर्फ ताल चेंज करने के काम आएगा आपके इंक्रीस टेंपो भी इतना इफेक्टिव नहीं है, अब हम टेंपो मीडियम जो ऑप्शन है, उसके अंदर एंटर करते हैं अब हमारे पास में ऑप्शन आ चुके हैं, वेरि स्लो, अब जब हम गा रहे हैं, मीडियम में हम घा रहे हैं, तो अब्विस सी बात है कि हम इसे मीडियम फास्ट पे लेके जाएंगे, एकदम से फास्ट नहीं करेंगे तो हम सेलेक्ट करते हैं Midium Fast, यह Midium Fast प्या चुका हूँ मैं इसे सेलेक्ट करता हूँ, हमने Midium Fast पर सेलेक्ट किया हुआ इसे, अब हम इसे और फास्ट करते हैं वही ऑप्शन हमें सेलेक्ट करना है टेम्पो यहां पे टेम्पो मीडियम फास्ट पे हैं हम उसे डबल टैप करते हैं फास्ट से ही बाइड़र्ट स्टार्ट होगा अब हम जब फास्ट पर जाना चाहते हैं तो यहां से रइट से लेफ्ट स्वाइप करते हैं अपने सुना टॉक बथस्वास्ट प्व्यूज़्यान टेंपो फास्ट इसने नौटिफिकेशन में दिया है तो आएए अब कोशिश करते हैं थोड़ा सा मैं आपको सुनवाता हूं वोल्यूम बढ़ा करके media volume control shown swipe up to dismiss तो उम्मीद है दोस्तों आप सभी को समझ में आया होगा यदि आपको कोई कंफुजन रहता है तो आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं मैं आपको फिर से बता दूँगा और अब मुझे दीजी इजाज़त धन्यवाद स्मार्ट रिक स्मार्ट